नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सपनेल सागत जैन, निरामय होमियोपैथी के अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो, बहुत सारे लोगों में ऐसा देखा जाता है कि 40 वर्श की उम्र से लेकर, और 60 वर्श की उमर के बीच में, उनके कंधों में एक बड़ी गंबीर किस्म की समस्य होने लगती है, जिसमें कि उनके जो कंधे होते हैं, उनमें बहुत जादा दर्द होता है और उनका जो movement होता है, यानि कि कंधे को घुमाने की जो उनकी छमता होती है, आगे पीछे करने की जो उनकी छमता होती है, वो कम होने लगती है, खत्म होने लगती है इस condition को frozen shoulder या फिर adhesive capsulitis कहा जाता है सामान्य भाषा में आपने बहुत सारा इसके बारे में सुना होगा, frozen shoulder बहुत सारे लोगों को होता है और 40 वर्ष से 60 वर्ष की उम्र के बीच ही जादा तर ये लोगों में देखा जाता है तो frozen shoulder आपके परिवार में से भी आपने कई बार लोगों को सुना होगा कि उनको frozen shoulder की शिकायत हो गई, इनको frozen shoulder की शिकायत हो गई अब दोस्तों हमारा जो कंदा होता है, ये तीन प्रकार की bones से मिलकर बना होता है पहली होती है humorous, दूसरी होती है scapula और तीसरी होती है clavicle तो frozen shoulder की जो शिकायत होती है, इसमें patient की तीन stages होती है पहली stage में जबकि patient के कंदे में दर्द होना शुरू होता है और धीरे धीरे उसका कंदा काम करना बंद करने लगता है इस अवस्ता को freezing shoulder कहा जाता है इसके बाद दूसरी अवस्ता आती है जिसे की frozen shoulder कहते है frozen shoulder में patient को pain बहुत ज़्यादा severe होता है बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है उसको कंदे में और कंदे में इतनी ज़्यादा stiffness आ चुकी होती है इतना ज़्यादा कड़कपन आ चुका है इतनी ज़्यादा अकड़न आ चुकी होती है कि उसका जो कंदा एक सामानी व्यक्ति जो कंदे को पूरा move कर लेता है rotate कर लेता है गुमा फिरा लेता है frozen shoulder वाला जो व्यक्ति होता है उसका कंदा बिल्कुल भी movement नहीं कर पाता है movement करना बिल्कुल बंद कर देता है तब इस condition को ही frozen shoulder कहते हैं और इसकी जो तीसरी अवस्था होती है इस अवस्था में सामानी ता व्यक्ति का जो दर्द है और जो अकड़न है वो धीरे धीरे खत्म होने लगती है लेकिन ये तीसरी अवस्था दोस्तों एक वर्ष से लेके तीन वर्ष बाद ही आपाती है यानि कि frozen shoulder जब से शुरू हुआ है उससे एक साल से तीन साल के बीच ही तीसरी stage जो इसकी है वो आती है अब ये जो एक साल से तीन साल के बीच का जो समय है जिसमें की बहुत ज़्यादा दर्द होता है और अकड़न होती है उस अवस्था में एलोपैथी में तो फिर intra-articulate steroid के injection लगा दिये जाते हैं या फिर continuously pain killers खाना पड़ता है लेकिन homeopathic medicinal system में बहुत अच्छी अच्छी दवाएं उपलब्ध हैं जो की frozen shoulder को पूरी तरह से ठीक कर देती है और 2-3 महिने के समय में ही पूरी तरह दर्द भी खत्म हो जाता है और stiffness यानि की जो अकड़न कंदे में आ चुकी होती है वो भी पूरी तरह से ठीक हो जाती तो दोस्तो आज इस वीडियो में मैं homeopathic medicinal system की तीन ऐसी दवाओं के बारे में आप से बात करूँगा जो की आपकी frozen shoulder को पूरी तरह से 2-3 महिने में ठीक कर देंगी दर्द को भी और अकड़न को भी दोस्तो होमयopathic दवाओं को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम हमेशा खाली पेट इन दवाओं को खाएं जिन दवाओं को दिन में किवल एक बार खाना है उन्हें सुभे खाली पेट खा लेना चाहिए मुह में अच्छे से कुला करके गारगल्स करके मुह को साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें होमियोपैथिक दवाई खा लेना चाहिए जिन दवाओं को दिन में दो बार या तीन बार या चार बार खाना होता है उन दवाओं को खाली पेट खाने का मतलब होता है कि हम उन दवाओं को खाने के लगभग आधे घंते पहले या फिर दो से ढ़ाई घंते बाद खी खाएं और उस इस्थिती में भी हमारे मुह में किसी भी वस्तू का किसी भी चीज़ का स्वाद नहीं होना चाहिए नहीं हमारे मुह में किसी भी चीज़ की गंद होना चाहिए जिससे की ये होमियोपैथिक दवाएं हमारे शरीर पर बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती है तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी हम होमयोपेथिक दवा खाएं, हमेशा खाली पेट खाएं, और हमारे मुह में किसी भी चीज का स्वाद या किसी भी चीज की स्मेल ना हो। अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्चा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या एलाइची खा सकते हैं या नहीं बिलकुल आप इन चीजों का इस्तेमाल कर सकते हैं होमियोपैथिक दवाओं को खाते समय आप इन सभी चीजों को बड इनके खाने से या तो आदे गंटे पहले होमियोपैथिक दवा खालें या फिर इन्हेकाने के दो ढ़ाई गंटे बाद जब कि आपने मुह में अचुछे से कुल्ला कर लिया हो, अच्छे से गार्गल्स कर लिये हो, तब इन होमियोपैथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा हुमियोपेथी के सबसे अच्छे result देखने को मिलेंगे ये दवाएं हर हुमियोपेथिक फार्मेशी पे उपलप्द होती हैं हर online फार्मेशी पर उपलप्द होती हैं इसलिए आप वहां से इन दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं निरामय होमियोपेथी क्लीनिक से नहीं किसी मरीज को कोई दवा बेची जाती है और नहीं कोईजी जाती है इसलिए अपने नजदी की हो homeopathic medical store या online pharmacy से ही इन दवाओं को प्राप्त करें। इस combination में दोस्तों सबसे पहली जो medicine होगी वो होगी आपकी symphytum officinal homeopathy में अगर आपने मेरे वीडियो देखते रहते हों तो मैंने पहले भी बताया है कि symphytum हड्डियों से related वीमारियों के लिए बहुत अच्छी दवा है ये ना केबल सूजन को खत्म करती है बलकि हड्डियों की ग्रोथ को भी बढ़ाती है और हड्डी के जुडने की अवस्था जो रहती है उसको भी increase करती है यानि कि यदि किसी को fracture है तो symphytum का उपयोग वो कर सकता है आज इस combination में आपको frozen shoulder के लिए symphytum का उपयोग है वो 200 potency में करना है यानि कि symphytum office in L की 200 potency आपको लेगे आना है इसकी दो बूंद सुबह, दो बूंद शाम को आप चाहें तो सीधे जीब पे भी रखके पी सकते हैं या फिर एक चम्मच पानी में मिला के भी आप इसको पी सकते हैं इसके बाद जो दूसरी medicine आती है दोस्तों वो है hypericum perforatum homeopathy में इस medicine का भी बहुत ज़्यादा उपयोग frozen shoulder के cases में किया जाता है खास तोर से तब जबकि कंदे में अकडन के साथ हाथ में जिस तरफ के हाथ में ये तकलीफ है जिस तरफ के कंदे में ये तकलीफ है उस कंदे में नम्मनेस या सुनपन आने की भी शिकायत होने लगे खास तोर से उन cases में नहीं तो general तो सभी cases में इसका use frozen shoulder के cases में किया जाता है हाइपरिकम परफोरेटम की भी 200 potency आपको लेके आना है और उसकी भी दोबूंद सुबे दोबूंद शाम को खाली पेट पीना है पानी में मिला के भी पी सकते हैं और सीधे जीब पे रखके भी पीना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं और तीसरी medicine होती है दोस्तों क्यूप्रम metallicum क्यूप्रम metallicum भी होमियोपैथी में frozen shoulder के लिए लगभग लगभग एक specific medicine मानी जाती है तो क्यूप्रम metallicum भी आपको 200 potency में लेके आना है और इसकी भी दोबूंद सुवे और दोबूंद शाम को पानी में मिला के भी पी सकते हैं और सीधे जीब पे रखके भी पी सकते हैं इन तीनों दवाओं का उपयोग दोस्तों आपको continue 2-3 महीने तक करना है धीरे धीरे आपका जो दर्ध है कंधे का वो धीरे धीरे खत्म होने लगेगा जो अकड़न कंधे में आ गई है वो भी धीरे धीरे आपकी खत्म हो जाएगी आज के इस वीडियो में दोस्तों फिलहल इतना ही आगे के वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होमियोपैथिक दवाओं के बारे में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत